आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ हाई, question है the rate constant k for pseudo-first-order reaction is देखे, pseudo-first-order reaction क्या होती है आपके पास समादी लेते है मानलीजिए आपके पास a plus b goes to product है ठीक है और इसको जो rate है rate is equal to k rate constant a into b यह है लेकिन जो b है वो अगर बहुत ज़्यादा amount में हो जाए a से, मतलब b मानलीजिए solvent है ठीक है, बहुत ज़्यादा अच्छे amount में है तब क्या होगा अगर इतना अच्छे amount में है तो reaction अगर हो भी रही है तो a के respect में जो a का change है काफी अच्छा हो रहा है b का अतना च्छे नहीं हो अगर b हमारा solvent है थोड़ा बहुत अगर यूज हुआ तो इसकी condition में कोई फार्क नहीं पड़ेगा अगर condition बदल ही नहीं रही है इसकी तो हम लोग मानेंगे कि यह इसकी condition की constant है और उस constant को हम लोग इस constant में सामिल कर लेंगे मतलब यह क्या बन जाएगा तो rate इतना बन जाएगा kb ठीक है यह एक नया content बन गया हमारे पास और a इस kb को हम लोग बोल रहे हैं यहां पर k dash तो rate up करना बनेगा k dash into a यहां पर जो k dash है वो k into b के बराबर है ठीक है अभी जो reaction है यह first order को follow कर रही है यह के respect में order मारा one है यह हमारा constant है तो इस reaction को हम लोग बोलते हैं ऐसलिए pseudo first order reaction होना चाहे था 2 लेकिन निकल गया गया one because of large quantity of b इसी विज़े से यह order हमारा बना रहा है इसको बोलते हैं हम लोग pseudo first order reaction और first order के लिए ठीक है अब आप equation देखते हो integrated rate loss का अगर देखते हो तो निकलते हाता है ct यहापे ct क्या है final concentration है मतलब कितना बचा c not initial है e to the power minus kt ठीक है question के options में इसको c लिया हुआ है इसको मैं c लिल लेता हूँ तो c is equal to c not e to the power minus kt यहापके पास है अब मैं इसका लेता हूँ log log base e मतलब ln c is equal to ln c not plus ln e to the power minus kt यह बनेगा यहाँ से और ln c is equal to ln c not यह जागा इस रूम में जागा minus kt ln e हमारा 1 बन जाएगा ठीक है यहाँ से आप अगर देखो तो जो kt है वो बनेगा ln c not minus ln c kt is equal to ln c not divided by c property होगी log की ln को मैं log में change कर सकता हूँ log में change करेंगे तो यह बन जाएगा आपका kt is equal to 2.303 log c not divided by c और जो rate constant क्या बनेगा k dash आपके पास निकल के आएगा अभी इसका rate constant में इसका k dash माल लेता हूँ first order के लिए यह सब k dash है तो यहाँ पे k dash आपके निकल के आ रहा है वो जाएगा 1 by t मतलब 2.303 by t log c not divided by c यह आपका अंसर होगा तरिगह, ो फ़ें चेक कर ले तेंक पा आपके पार स्टो आपजन है ल्हाँ पार सीर देवाटपे इसी दिया होऊँ आपको फूर्थ आपशन में यह आपकी अंसर होगा तैंक्यो गास्की सीट्योल से लेके नीट IIT जेही मेन्स और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से जादा स्टुडेंट्स का भरोसा आज ही डाउनलोड करें डाउटने टाप या वाच्साप कीजिए अपने डाउट्स आच चार्सो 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 पर